Hi guys so welcome to my channelटgement coding and guys मैं आपको बताऊंगा कि आज इस video में हम sorry हम कह रहा हूं आज इस video में मैं आपको बताऊंगा कि best best and best code editor software के बारे में जो आप अपने PC में या Laptop में यूज़ कर सकते हैं तो आपको वो software दो तरीके से आपको वो अबलेबल हो जाएंगे डाउन्डोड के लिए एक तो मेरे website पर आपको जा के डाउन्डोड कर सकते हैं और दूसरा कि मैं आपको इस website software के official website के link में आपको देदूगा तो आपको वहां से भी डाउन्डोड कर सकते हैं तो फ्रेंट्स जादा टाइम वेशना कि हम स्टार्ट करते हैं अपने इंट्रो को सो लाइस्टार्ट इंट्रो तो फेर फ्रेंट्स मैं अब आपको बताता हूं बेस्ट होड़ एडिटर सॉप्वेर जो कि आप इसली यूज़ कर पाएं इसली आप अनलोड कर सकते हैं और साथी साथ आप इसको इसली इंस्टॉल्ड आउन्ड आउन्ड आइस कर सकते हैं और नॉर्मली अगर आप बेस्ट कोड़ एडिटर अभी मुझे साथ करना है तो बेस्ट कोड़ एडिटर अगर आप सौल्स करेंगे तो आपको दिखेगा एक एक अटॉम फिर यह सब्लाइं टेक्स पर वेम यह मतलब नोट पर फ्लस फ्लस फिर मतलब इतने सारे आप देख सकते हैं इतने सारे यह क दिखाएंगी है लेकित कुछ सौल्फियर ठोल लूइए कोड़ अच्छा लगेगा अगर आपको किसी सौनने का लूख्वर अगर अच्छा लगेगा तो आप देखेंगे था जीन को इनकर त्षों को देखेंजय आतओं लूट बहुत अच्छा लग रहा है तो मुझे एटम डाउनलोड कर लूँगा या फिर यह सब्लाइम टैक्स्ट इसका भी लूप बहुत अच्छा है मैं भी यह डाउनलोड कर लूँगा यह सोच के लेकिन आपको यह पता कैसे चलेगा कि बेस्ट कोड़ एडिटर सॉफवेर तो कोड़ एडिटर सॉफवेर के लिए मैं आपको अपने वेबसाइड में पहले ले जाता हूं तो यह मेरा यूट्यूब चैनल यह तेम कोडिंग तो थैंक्स पॉर दिस कि आपने मतलब यह पहला वीडियो मैंने अफ्लोड किया तो उस आप जो है और सुस्क्राइबर्स देने में हेल्थ करें तो आप मेरे पहले ऑफिसर साइट में चले जाएं तो उसमें आपको वीडियो का यह ओप्शन दिख रहा है इस पे जो है क्लिक करके यह वीडियो तो यह मेरा पहला वीडियो है तो यह पहला वीडियो में ही आप क् क्लिक कर सकते हैं रिल्ड क्रेश कर लोचे हैं और है कि यहां पर जो है थंलेल मेरा द हम यह लिक्वर दिखेगा और यह आई टाइटल देख कर समझ हैं कर चो यह है पर पहुंए है लिखा भी एसकोड डाउन लोड का यह मारा फिर किर्किक रहे हैं लिखोड चाइव सक पर अवर किक्रशेएंगा». VS Code means virtual studio code तो यह virtual studio code मैं आपको लिएता हूं VS Code तो यह VS Code जो ए virtual studio code यह है यह बहुत अच्छा और सरी बहुत अच्छा अच्छा studio code है यह इसमें आप बहुत अच्छे तरीके से means code एडिन कर सकते हैं आपको देख सकते हैं Microsoft तो ने भी अफिशल है कि हाँ यह बहुत अच्छा software है Microsoft का यह फेवरेट software है यह VS code जो है यहांपी आप देख सहकते Microsoft Wichel Studio Code कोड जो है बहुत अच्छा software है आये बहुत अच्छा code editor software Microsoft ने भी Claym किया कि बहुत अच्छा तो अगर आपको यह डाउंडोड करना है तो आपको फिल सल्च करना होगा अब यह सकते हैं यहां पर मैक ओस तो मैं आपको अपने इसमें कभी-कभी मतलब यह भी दिखाता है कि यह साइट रिक्स है इसमें तो अगर आपको मेरे साइट आफिसेल दी डाउंडोड करने है तो आप पहले मेरे साइट पे आप आ जाएंगे फिर्याद मेरा थम्मयर्ड गानहीं होगा तो यहां पर टाइटल पले है बड्डर स्बाभिस्ट और फॉर यहां पर एवस खोड प्लिक करेंगे तो यहां पर लगी तो मुझे मैने तो पहले से इस्टॉल करके लिखा है तो यहाँ पे क्लिक करके आपको विम्लy.rob और यह आपको डाउलोड करना पड़ेगा इसलिए क्योंकि आपके पास लगापके सिस्टर में पहले से हैं क्षर्प लाप निया नहीं है तो आप इस पे क्लिक करके Wind.rar आप डाउंडेट कर सकते हैं यह बहुत ही अच्छे तरीके से लगता है तो अब हम चलते हैं वाल अप्सक्के तरह और अब दिवाते क्यासा डाउंड़ोड करें लिए मेरा यहां पर आपको दिख रहा होगा तो आपको यह दिख रहा होगा यह वर्च्वा पर यह वर्चॉडियो को ब्यास को यहां पर डबल क्लिक करना पड़ेगा फिर आपको यहां पर पर आपको पात कहां पर सब्सक्राइब नेक्स्ट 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 पर इस्टॉल तो मेरे पास पहले से तो और रड़ी मैंने इंस्ट तो इंस्ट्रॉल करने की जरूरत नहीं है तो अब मैं आपको दिखाता हूं कि आप VS Code को यूज कैसे कर सके हैं तो यह आप मैं सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो आप थोड़ा वेट करिए तो सॉरी फ्रैंस यह थोड़ा गड़बर होगे था आप मैं आपको वापसी इंस्ट्रॉल करके दिखाता है तो आप इस पर डबल क्रिप करना होगा एप सक्टेश अग्रेमेंट नेक्स्ट सॉरी एक सगन्द यह नेक्स्ट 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 और और जोड़ी ओके कोई बात नहीं यह विच्ट्ट्यों को रहाएं पर यह आ करता है ईका तो कि चुद्ट्ट ओक्रीज़ भी एट शॉरा सब्रस चांट जो टो कि अखिये अखिरकार डंदी इंस्टॉल होगा अभ туच के एक दो मिनट का ठाइम ड़कता है जाला दी तो मेरा ये i4 i5 का प्रोसेसर है उसलिए इस एक दो मिनट फोड़ा लग जिया अगर आपका i9 हो तो हो सकता है एक तो डाउंगोर्ड हो गया तो मैं अचने स्पेक्टिकल देता हूँ तो मैं आपको दिखाता हूँ ये Microsoft ने बनाया है VS Code को तो अगर मैं यहां पी फ्लुक कलता हूँ अगर मैं इसको अनिस्टॉर कलता हूँ तो दिखो तो आपको दिखता होगा कि Microsoft विचल्स को रिकोर्ड इस दब Microsoft Corporation तो यह Microsoft कहीं है इस दिखोर्ड जब आपके समझ सकते हैं कि हाँ यह बहुत रिष्टा है तो मैं अभी पास अगर्वत कल देता हूँ तो आप देख सकते हैं यह इतने सारे मैंने अभी तक टोटली प्रोजक्त बनाए हैं तो परासा और प्रस करते हूँ आपको जो है यहां पर दिखरा होगा यह प्ला निव फाइल और यहां पर आप लिकर करके निव फोल्ड एक्र कर सकते हैं तो अभी मैं डेमो प्ले जो है अभी अधिये पर लें फाइलीब करते हैं में वेट्सायर दंग्रेश देका अधर नत्वल्ड दे मिम तो आपको जो है यहां पर खरी कलना होगा तो आपको जो हरा है इस्कैने रगלה को ओनाना होगा कंछ सुब होँ इसमें अगर आपको अपना htm web server यानि आपको अपने web file को अगर आपको server आपको डालना है तो इसके लिए आपको software से install करने परेंगे लेकिन यह VS code के extension में मिल जाएगा तो आपको यहांपे click करके यहांपे click करना है फिर आपको extension पर search करना है code runner अपको search करना है light server okay li तो यहांपे आप देख सकते है light server है यहांपे यह गला मैंने पहले से install orderly कर रखा है तो अगर आपका install नहीं है तो आप इसके install कर दोगे रहा है तो यह इतने time kill हो रहा है आपको यहांपे menu click करके अपर अपना demo.html कर दोगे रहा है कर लिया तो अब मुझे HTML web store document बनाना अभी मैं simple सही बना देता हूँ ज्यादा style नहीं दिखाऊंगा मतलब style नहीं डालेगा यह तो video बहुत नंबा हो जाएगा तो यहांपे मैं इससे तले से फिर one बटन जो इसके आप click करेंगे तो किछ ऐसा है तो अगर आप नीचे click करेंगे तो थोड़ा मस्कल होगा तो आपको back design करेंगे तो यह रहने देता है अगर आप दूसरा कोई code editor software डाउनलोड करते हैं तो उसमें मतलब इतना अच्छा feature नहीं होता है तो इतना सारा मतलब code इसने अपने आप लिख दिया तो मुझात पुरा मतलब code editing करने में थोड़ा easy रहेगा तो फी आफे आगे चलते हैं तो डॉकिमेंट पर मैं रिक देता हूं ok तो मैंने इसमें लिख दिया demo ok फिर मुझे body में में लिक ता हूं नहीं, नहीं, सॉरी मैं लिए लिए वेलकम टू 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 टी एक कोरी तो फिर अब मैं प्राग्राफ टाइक दे रहता हूं तो प्राग्राफ में रहता हूं एक सब्सक्राइक तो हम नहीं अब अब अच्छार टाइड एक दे देता हूं पर इसके बाद में दे रहता हूं बी यार अभी दे रहता हूं और अब झाले लिखते हैं कैलितन पर अब दे लिखते हैं कैलितन पर आग्राफ्त है बो अदेसे पने गयाओ कुछ नहीं दिखाने कि यहां पे मैं इतना क्लिया आप मुझे इसको को रखने रे हैं यहां स्कूझ अनुरह उपर मुझे कुछ नहीं दिख रहा तो तो आई है दिये वीडियो फोड़ा लंबा ओ जाएगा ताप पे इस पे क्लिक करके इंस्ट्रॉल करना हूँ तो मैं यह थोड़ा कट-कट करके आप दिखां का क्या यह वीडियो बहुत लंबा जा रहा है तो अब मेरा यह लाइट सर्वर इंश्टॉल हो गया है अब मैं आपको दिखा रहा हूं कि अब मैं कैसे करूँगा तो यह मैं इस पे राइट क्लिक करता हूं तो फिर अब यहां लिखा है open with light server मैं इस पे प्लिक किया फिर आपे मतलब इस पे अगर आपको अलाव एकसेस करना है तो आप कर दीजाए नहीं कलना तो कैंसल भी आप कर सकते हैं मुझे अभी अलाव एकसेस करना है तो तो अभी मैं अलाव एकसेस कर जाता हूं तो यहां पे आपको दिखता है welcome to tm coding क्यों यह अगर आपको अगर ऐसी थोरा अगर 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 आपको दिखा रहा है कि यहां पे TTPS यह मतलब सर्वर का लिंक है अगर आपको तो अपना वेबसाइट अगर अगर पब्लिस करना है तो उसके लिए आपको आपको एक मिल domain server खरीदना पड़ेगा hosting server domain server आपको खरीदना पड़ेगा तो उसके लिए best website में आपको बताता हूँ उसका नाम अभी मैं याद करके तरह तो उसका नाम है bluehost तो bluehost आप जो है उसके आप कर सकते तो तो यह ब्लू हो इससे आप जो फोस्टिंग कर सकते हैं तो फिर आज लिए बस इतना तो आगे हम और यह आप मुझे बताईएगा कमेंट पर कि अब मुझे जो है किस चीज के उपर जो है अभी मुझे website सरी website कह रहें अब मुझे किस चीज के उपर जो है मुझे वीडियो अप्लोड करना है तो इसके लिए आप मुझे बताईए कि मैं आप किस चीज के उपर बनाऊगा तो आज के लिए वस इतना ही अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तो आप देख सकते हैं यह मेरा फाइल कलो फिसमें तो अब मैं आपको मिलूंग अब नेक्स्ट वीडियो में तो आप मुझे बता दीजेगा आपको आई बटन पर यहां पर दिखेगा आप उस पे क्लिक करके बता दीजेगा उन्स चीज के पर वीडियो बनाऊ या अप्ट आप मुझे कमेंट पर लिकर बेज दीजगा तो आज लिए बस इतना